हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है The Online Guru में। मैं हूं SUNIL SHARMA और आज हम यहां डिस्कस करने वाले हैं Rashtriya Indian Military College के Entrance Examination के GK के पेपर के बारे में। ये पेपर आपका जून 2018 का है, तो आइए देखते हैं इसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस के ऊपर। तो यहाँ मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ कि अगर आपको RIMC के एडमिशन प्रोसेस, सिलेबस और बाकी चीज़ें जाननी है या फिर आपको rashtriya military school के बारे में बाकी इंफॉर्मेशन जाननी है तो ये चार वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे जो कि हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप उसे भी देख सकते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे कि जब सेवेंटिएथ आर्मी डे मनाया गया था 15 जनवरी 2018 के दिन, उस समय भारत के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन थे? तो देखिए, जिसको भी इसका आंसर पता है वो साथ में कमेंट करते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिपिन रावत, ठीक है। यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या है? बिपिन रावत। देखो ध्यान देना, मैं बात कर रहा हूँ 15 जनवरी 2018 के दिन की, लेकिन आज की अगर मैं प्रेजेंट की बात करूं तो उस समय आपको ये ध्यान रखना है कि आर्मी के जो चीफ हैं, ठीक है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं वो कौन है? एट प्रेजेंट में जनरल मनोज मुकुंद नरवणे हैं, ठीक है। सेकंड थिंग आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ है वो कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। जबकि नेवल स्टाफ की अगर बात करें तो एडमिरल करमबीर सिंह, और एक नया पोस्ट जो अभी बनाया गया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का, ये होने वाले हैं जनरल बिपिन रावत, ठीक है। इनको चार्ज दिया गया है इन तीनों को एकजुट करने का, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये एक ऐसा पार्ट है जो बार-बार चेंज होते रहते हैं, ठीक है, तो इसको आप करंट के हिसाब से अपडेट करते रहें। उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वहां पे Current Affairs के संडे टू संडे अपडेट्स देता हूं, तो उससे आप करंट को भी सही कर सकते हैं। क्वेश्चन है आपके पास कि इनमें से किस फिल्म को सिक्सटी थर्ड एडिशन में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया था, फिल्म फेयर अवार्ड, ठीक है। यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शंस हैं बाहुबली, पद्मावती, हिंदी मीडियम और मैजिकल बॉक्स। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा हिंदी मीडियम, ठीक है। यहाँ पे सिक्सटी थर्ड एडिशन जो कि 2018 में हुआ था उसके बारे में बात कर रहे हैं, मुंबई में हुआ था, हिंदी मीडियम को ये अवार्ड दिया गया था, ठीक है। और मेल जो कि लीडिंग एक्टर रोल के लिए इरफान खान को अवार्ड दिया गया था, जबकि बेस्ट फीमेल एक्टर के लिए यहाँ पे विद्या बालन को अवार्ड दिया गया था। यहाँ पे बात करेंगे अब हम इसके 2020 वाले सेशन की, तो ये आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। आप टॉप राइट हैंड कॉर्नर पे इन डॉट्स को क्लिक करेंगे, आपको वहां पे ये वीडियो दिख जाएगा, तो उसे देखकर आप करंट से रिलेटेड उसको भी याद कर लीजिए जो कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है।
क्वेश्चन है 2017 का ब्लिट्स चेस चैंपियनशिप, ठीक है, उसमें ब्रोंज मेडल इनमें से किसने जीता था? ठीक है, आपके पास चार ऑप्शंस हैं, इनका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा मैग्नस कार्लसन। ठीक है, यहाँ पे मैग्नस कार्लसन के बारे में अगर बात करें तो ये एट प्रेजेंट के वर्ल्ड ब्लिट्स चैंपियन है। ठीक है, एट प्रेजेंट के वर्ल्ड ब्लिट्स चैंपियन है। ठीक है, पहले 2017 में इन्होंने ब्रोंज मेडल जीता था। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ब्लिट्स क्या होता है? एक टाइप का चेस का टूर्नामेंट होता है। किस स्टेट गवर्नमेंट ने मिस वर्ल्ड जो कि मनुषी छिल्लर हैं, ठीक है, मनुषी छिल्लर जो कि मिस वर्ल्ड बनी थी, उनका एक प्रोजेक्ट शक्ति, ठीक है, जो कि एम्पावर करता है वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड, यानी कि महिला सशक्तिकरण पे काम करता है, तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने उसे सपोर्ट किया है? ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस हैं, इन ऑप्शंस में से करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आपका हरियाणा। देखिएगा यहाँ पे ये मनुषी छिल्लर जी हैं जो कि मिस वर्ल्ड बनी थी, ठीक है, हरियाणा से हैं और हरियाणा गवर्नमेंट इन्हें सपोर्ट कर रहा है इसके लिए। ठीक है, क्वेश्चन है हॉर्नबिल फेस्टिवल इनमें से किस स्टेट में मनाया जाता है? तो यहाँ आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा नागालैंड। देखिएगा भारत में नॉर्थ ईस्ट स्टेट की अगर हम बात करें तो आपको पता है इनको हम सेवन सिस्टर्स के नाम से जानते हैं और इनमें ये रहा नागालैंड का एरिया जहाँ पे फर्स्ट से लेकर टेंथ दिसंबर तक ये लोग क्या करते हैं, अपनी जो नागा जनजाति या ट्राइब्स हैं उनसे रिलेटेड रिचुअल्स वगैरह को शो करते हैं और उसी से रिलेटेड यहाँ पे हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि उत्तर से दक्षिण या नॉर्थ टू साउथ का इन स्टेट्स का जो है सीरीज या ऑर्डर बताओ, तो देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे पता होगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, सेकंड में अगर हम बात करें तो सेकंड में कौन आएगा, असम आएगा, थर्ड में नागालैंड आएगा आपके पास, फोर्थ में मेघालय, देन फिफ्थ में मणिपुर आता है आपके पास, देन आपके पास जो है सिक्स के अंदर ये आ जाएगा मिजोरम एंड त्रिपुरा। ठीक है, ये याद करेंगे, बट इनमें से ऑर्डर जो है मैक्सिमम आपको अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम का क्वेश्चन में पूछते हैं, तो उसको भी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ठीक है, आपके लिए एक बड़ा इंटेलिजेंट क्वेश्चन देता हूं कि ये जो पर्टिकुलर स्टेट है जिसका यहाँ पे नाम लिखा नहीं गया है, ये इंडिया का कौन सा स्टेट है, कमेंट करके आप नीचे बताइएगा। ठीक है, देखेंगे यहाँ पे एक नॉवेल है जिसका नाम है टू। ठीक है, इस नॉवेल को किसने लिखा, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गुलजार जी ने लिखा था। देखिएगा गुलजार जी का ये एक नॉवेल है। गुलजार जी के बारे में अगर बात करें तो ये एक पोएट, ऑथर, लिरिक्स लिखने वाले भी हैं, फिल्म मेकर भी हैं, स्क्रीन प्ले और डायलॉग लिखने का भी काम करते हैं। ठीक है, ये बेसिकली इंडिया में उर्दू और हिंदुस्तानी पोएट्री के लाजवाब जाने माने व्यक्ति माने जाते हैं।
एक फेमस हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है जिसका नाम है रायगढ़ फोर्ट। ठीक है, आपको बताना है कि रायगढ़ फोर्ट किस इंडियन स्टेट के अंदर है। तो देखो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र के अंदर है। देखिएगा महाराष्ट्र के अंदर ये जो रायगढ़ फोर्ट है, ठीक है, ये कहाँ पे है? रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, महाराष्ट्र में, ठीक है। और जो पहाड़ियों के अंदर है उसका नाम है महाद, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ये महाद रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में अवेलेबल है और ये वो फोर्ट है जिसमें छत्रपति शिवाजी ने अपना कैपिटल बनाया था 1674 में, और यहीं पे इन्होंने अपना क्या किया था, राज्य अभिषेक भी किया था। आपको बताना है इन रिसोर्सेज में से ऐसा कौन सा रिसोर्स है जो हर जगह पाया जाता है। तो ऐसे रिसोर्स जो हर जगह पाए जाते हैं उनको हम किस नाम से जानते हैं? तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर होगा यूनिक्विटस, ठीक है, यूबिक्विटस। अब यूबिक्विटस रिसोर्सेज के बारे में बात करें तो ऐसे रिसोर्स जो हर जगह पाए जाते हैं उनको बोलते हैं यूबिक्विटस रिसोर्स। ये एयर, लैंड और वाटर हो सकते हैं, जबकि लोकलाइज्ड रिसोर्स वो होते हैं जो केवल सिलेक्टेड हिस्से में ही पाए जाते हैं। ये हो सकते हैं कोल, पेट्रोलियम, आयरन, क्योंकि आपको पता है स्पेशल जगहों पे ही ये मिलते हैं, अदर जगहों पे नहीं मिलते। अब ऑप्शंस में आपके पास दो और रिसोर्सेज के बारे में गिवन है जिन पे भी क्वेश्चन बनता है। तो देखिएगा, पहला है यहाँ पे रिन्यूएबल रिसोर्स। रिन्यूएबल रिसोर्स ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जो कि पुनः बनाए जा सकते हैं, दैट मीन्स वो खत्म नहीं होते। तो जस्ट लाइक यहाँ पे विंड एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, ठीक है, वाटर है, ये सारे खत्म नहीं होंगे। जबकि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें जिन्हें आप दोबारा नहीं बना सकते खत्म होने के बाद, जस्ट लाइक कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैसेस, तो इनको भी आपको साथ में याद रखना है। Which of the following layer of the atmosphere is free from clouds? ठीक है, अर्थ के इनमें से कौन सा लेयर है जहाँ पे बादल फॉर्म नहीं करते? ठीक, तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फेयर। ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर की अगर बात करें तो देखो ये अर्थ के ऊपर के मैं आपको लेवल दिखा रहा हूँ। सबसे पहला जो लेवल है या लेयर है ये क्या है हमारे पास, ट्रोपोस्फेयर है, जो कि जीरो से लेकर ट्वेल्व किलोमीटर तक का एरिया होता है। यहीं पे एरोप्लेन्स उड़ते हैं, यहीं पे हॉट एयर बलून्स उड़ते हैं और यहीं पे क्लाउड्स अवेलेबल होता है। ठीक है, सेकंड थिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा स्ट्रेटोस्फेयर, जो कि नियरली आपके 12 से लेकर 50 किलोमीटर का रीजन होता है। ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर और ट्रोपोस्फेयर के बीच में ही क्या होता है, ओजोन लेयर पाया जाता है। ये जो लेयर है ये क्या है, ओजोन लेयर है। ओजोन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या है, ओ थ्री। ठीक है, ये ही हमें क्या करता है, सन से आने वाले यूवी रेज से बचाता है। यहाँ पे क्या होता है स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर, तो स्ट्रेटोस्फेयर में फाइटर जेट्स वगैरह उड़ते हैं, जबकि जो मीजोस्फेयर है यहाँ पे मेट्योर्स यानी कि टूटते पत्थर वगैरह जो उल्का पिंड पृथ्वी पे आते हैं वो आ जाते हैं, ठीक है। इसी के ऊपर होता है थर्मोस्फेयर, ठीक है, जो कि 80 से लेकर 700 किलोमीटर तक का है। यहाँ पे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स होती है और यहाँ पे ही आप देखेंगे ऑरेरा बोरेलिस नाम के जो घटनाएं हैं वो होती हैं। ऑरेरा बोरेलिस क्या है कि जब नॉर्वे के अंदर या फिर नॉर्दर्न या साउदर्न पोल पे आप देखेंगे तो आपको आसमान में ऐसे लाइटिंग्स बिखरती हुई दिखाई देगी। ये इंसिडेंट आपको देखने को मिलता है। इसके बाद का जो लेयर है उसको हम बोलते हैं एक्सोस्फेयर, ठीक है, जो कि नियरली 1,90,000 किलोमीटर तक का एरिया पाया जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोगों को याद रखना है। देखो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि इनमें से कॉन्केव मिरर का यूज किसमें नहीं किया जाता, ठीक है, डज नॉट यूज की यहाँ पे बात की गई है। तो देखो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कॉन्केव मिरर क्या होता है। तो देखो मिरर मेरे पास दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो ये और एक ये। इसमें ये बैक साइड के सरफेस पे मैं पॉलिश कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे भी मैं बैक साइड पे क्या कर देता हूँ, पॉलिश कर देता हूँ। तो ये जो एरिया बचता है इसका, ये क्या है, रिफ्लेक्टिंग पार्ट है। अगर यहाँ पे लाइट आती है तो लाइट को क्या करता है वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लेकर कंसंट्रेट कर देता है, ठीक है। तो जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर गुफा की तरफ हो उसी को क्या कहते हैं, कॉनकेव कहते हैं, ठीक है, कॉनकेव। और जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो हो वो बाहर की तरफ निकला हुआ, उभरा हुआ हो, उसी को क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स बोलते हैं, ठीक है। तो कॉनकेव मिरर के बारे में आपको पता चला और आपको कॉन्वेक्स मिरर के बारे में पता चला, ठीक है। तो यहाँ पे जो यूज नहीं होता वो रियर व्यू मिरर में नहीं होता कार्स के, ठीक है। अब कैसे, तो वो देखते हैं। देखो कॉनकेव मिरर के जो यूज होते हैं वो कहाँ कहाँ करते हैं, हम फ्लैश लाइट में करते हैं, टेलीस्कोप में करते हैं, जो कॉस्मेटिक मिरर होता है उसमें करते हैं, और गाड़ियों के हेडलैम्प में भी करते हैं, ठीक है, ताकि एक स्पेसिफिक जगह पे फोकस करते हुए आपको लाइट मिल सके, ठीक है। और कॉनकेव मिरर का यूज कहाँ करते हैं, मैग्नीफायर जो कि डॉक्टर यूज करता है, ठीक है, रिफ्लेक्टर हुआ फ्लैश लाइट का जो ऑप्शन में मैंने बता ही दिया, सोलर हीटर जहाँ पे क्या कर रहे होते हैं, सन की रेज को एक जगह कंसंट्रेट कर रहे होते हैं ताकि फूड को प्रोड्यूस किया जा सके, ठीक है, कुक किया जा सके, तो वहां पे इसका यूज करते हैं। तो इन यूजेस को आपको याद रखना है। इनमें अगर बात करें तो इनमें से कौन रूमिनेंट एनिमल है, ठीक है, रूमिनेंट एनिमल, तो देखिए यहाँ पे बफेलो, गोट एंड कैमल, ये सारे के सारे जो हैं रूमिनेंट एनिमल हैं। अब आपको पता होना चाहिए रूमिनेंट एनिमल क्या होते हैं। तो देखो रूमिनेंट एनिमल्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनका एक डिफरेंट या यूनिक डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम यूनिक इसलिए होता है क्योंकि ये जो भी इंटेक कर रहे हैं, ये इंटेक इनकी बॉडी में एक बार के लिए कंजर्व होता है।
देन आफ्टर कंजर्व होने के बाद ये इसको क्या करते हैं, वापस बॉडी से मुंह में लाते हैं, उसे वापस चबाते हैं और देन आफ्टर उसको क्या करते हैं, अपनी बॉडी में ट्रांसमिट करते हैं जो डाइजेस्ट होता है। तो यहाँ पे ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपने खाने को दिन भर चबाते रहते हैं उनको हम यहाँ पे बोल सकते हैं रूमिनेंट एनिमल। तो इनमें कैटल्स होती हैं, sheep, goat, buffalo, giraffe, deer, camel, ये सारे। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा फिजिकल चेंज है, ठीक है, इनमें से कौन सा क्या है, फिजिकल चेंज है। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सब्लिमेशन, पहली चीज। तो यहाँ पे हमें ये पता होनी चाहिए कि फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं। तो देखो फिजिकल चेंजेस ऐसे चेंजेस होते हैं जिसमें क्या चेंज होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट की फिजिकल स्टेट जो है वो चेंज होती है, ठीक है। और सेकंड थिंग यहाँ पे क्या याद रखना है कि जो न्यू प्रोडक्ट है इसमें कोई भी न्यू प्रोडक्ट जो है उसका फॉर्मेशन नहीं होता, केवल क्या बदलती है, उसका स्टेट चेंज होता है। तो स्टेट चेंज के लिए एक एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको। यहाँ पे गैस है, जब कभी भी आप गैस को क्या करेंगे, ठंडा करेंगे या डिपॉजिट करेंगे तो ये क्या बदल जाएगा, सॉलिड में बदल जाएगा, ठीक है। सेकंड थिंग, यही सॉलिड डायरेक्टली क्या होगा, अगर गैस में बदलेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, सब्लिमेशन बोलेंगे, ठीक है। तो सब्लिमेशन किसका होता है, आपने देखा हो कपूर वगैरह, ठीक है, नाइट्रोजन गैस वगैरह का जब यूज करते हैं यूरिया बनाने में वो, ठीक है। अब ऐसे ही सॉलिड जो कि बर्फ थी उसको अगर आप मेल्ट करेंगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड में, जबकि लिक्विड को फ्रीज करोगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सॉलिड में। सेम एज लिक्विड को जब गर्म करते हैं तो एवेपोरेट होकर किसमें बदल जाता है, गैस में, जबकि यही गैस कंडेंसेट होकर क्या बन जाता है, लिक्विड बन जाता है। तो ऐसे चेंजेस जिसमें उसके केवल फिजिकल स्टेट बदलती है, आप वापस उसी प्रोडक्ट को रिसीव कर सकते हैं, वो सारे के सारे चेंज क्या होंगे, फिजिकल चेंज होंगे, ठीक है। जबकि ऑक्सीडेशन, रिडक्शन या डीकम्पोजिशन ये सारे के सारे क्या हैं, केमिकल चेंज हैं, ठीक है। और केमिकल चेंज ऐसे चेंजेस होते हैं जिनके अंदर उनकी जो स्टेट है वो बदल जाती है, नया प्रोडक्ट आपको मिलता है, ठीक है। तो ये आपको दोनों में बेसिक डिफरेंस याद रखना है। इनमें से आपको बताना है कि कौन केमिकल चेंज में आता है हीट करने पे, ठीक है, किसे गर्म करने पे उस पे केमिकल चेंज देखने को मिलते हैं। तो यहाँ आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा लेड नाइट्राइट। देखिएगा लेड नाइट्राइट को जब आप गर्म करते हैं तो वो क्या करता है, अदर प्रोडक्ट बना देता है, ठीक है, ऑक्साइड देना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस और ऑक्सीजन गैस अलग हो जाते हैं, इसलिए इसको यहाँ पे बोला जाता है केमिकल चेंज, ठीक है। यहाँ पे आपको बताना है कि ड्यू जो है वो फॉर्म होता है रात के समय, ठीक है, उसकी इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो यहाँ आपका जो करेक्ट आंसर होगा काम एंड क्लियर नाइट में ऐसा होता है। अब ऐसा क्यों होता है वो देखिएगा, जितने भी प्लांट्स वगैरह होते हैं उनके लीफ से वाटर वेपर्स निकलते हैं।
ये वाटर वेपर क्या होते हैं, जब काम एंड क्लियर एटमॉस्फेयर होता है तो उस ठंड से ये जो वाटर वेपर्स होते हैं ये कंडेंसेट होके ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। इनके ऊपर बहुत सारे वाटर के ड्रॉपलेट्स आप देख सकते हैं। तो यही क्या हो जाएगा, वाटर ड्यू हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है यहाँ पे कि मेटल जिसकी हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट होती है, ठीक है, तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा टंगस्टन। हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट मतलब जिसको गर्म करने में ज़्यादा टेम्परेचर देने की रिक्वायरमेंट हो, जबकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सिल्वर बहुत जल्दी मेल्ट होता है, क्रोमियम बहुत जल्दी मेल्ट होता है, जबकि डायमंड तो मेटल ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऐसे भी एलिमिनेट कर सकते हो। सेकंड थिंग, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हार्डेस्ट नॉन मेटल क्या है तो आपका आंसर क्या होगा, डायमंड होगा। अगर आपसे ये पूछ लेता है कि हार्डेस्ट मेटल क्या होगा तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, प्लैटिनम हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस और आंसर्स आपसे कई बार पूछे जाते हैं, उसको भी आप लोगों को याद रखना है। यहाँ पे देखेंगे एक वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है इनमें से किस टाइप के सॉइल की सबसे ज़्यादा होगी। तो देखो सॉइल आपको पता है जो अर्थ है उसका अपर मोस्ट जो रीजन है वहाँ पे पाया जाता है। इसमें जो इसके पार्टिकल्स होते हैं, देखो एक तो पार्टिकल्स ऐसे हो सकते हैं, ठीक है, एक पार्टिकल मैं आपको बताऊं यहाँ पे बिल्कुल ऐसे डॉट डॉट बहुत छोटे छोटे से हो सकते हैं, एक पार्टिकल ऐसे हो सकते हैं जो बहुत मोटे मोटे हों, ठीक है। तो इस टाइप के पार्टिकल सॉइल में देखे जाते हैं। तो ऐसा सॉइल जिसके अंदर पार्टिकल्स कितने हो, बहुत छोटे छोटे हों, उसके अंदर क्या होता है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि जहाँ पे यहाँ अगर पानी डालोगे तो ये तो सीधा सीधा बह के नीचे निकल जाएगा, ठीक है, लेकिन इनमें ये बह के नहीं निकल पाता है। तो ये जो सॉइल होता है ये क्या होता है, क्ले सॉइल होता है, इसको भी आपको याद रखना है। यहाँ देखेंगे जो मसल्स क्रैम्प्स होते हैं, ठीक है, आपको बताना है ये मसल्स क्रैम्प इनमें से किसके एक्यूमुलेशन के कारण होते हैं। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो लैक्टिक एसिड के कारण होते हैं। देखो एक चीज आपके बॉडी में क्या होता है, डाइजेशन होता है, और डाइजेशन की अगर बात करें तो आप जो ग्लूकोज ले रहे होते हैं बॉडी में उससे एनर्जी मिलती है, लेकिन कब, जब आप ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वर्क करें। लेकिन आपने कई बार देखा हो कि आपके ब्लड, आपके जो मसल्स हैं वहाँ पे कई बार क्या होता है, ऑक्सीजन का एब्सेंस हो जाता है। तो जब भी ऑक्सीजन का एब्सेंस होता है तो वहाँ पे फर्मेंटेशन प्रोसेस से लैक्टिक एसिड बनना स्टार्ट होता है, और इसी लैक्टिक एसिड के कारण आपके मसल्स क्रैम्प्स होते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पे याद रखनी होगी। एक थर्मस फ्लास्क होता है, ये क्या करता है, लॉस और गेन ऑफ हीट को रोकता है। कैसे रोकता है? कंडक्शन से, कन्वेक्शन से या रेडिएशन से? तो यहाँ पे आपका जो आंसर होगा रेडिएशन से होगा। कैसे, उसके बारे में समझेंगे। देखो तीन टाइप से एनर्जी ट्रांसफर होता है, ठीक है। पहला हम यहाँ पे लेंगे रेडिएशन। रेडिएशंस क्या होता है, जब आप उसके कांटेक्ट में बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, और जब आप कांटेक्ट में नहीं है तो जो एनर्जी निकलती है वो किसके थ्रू ट्रांसमिट होती है, रेडिएशंस के थ्रू होती है। तो आपने देखा हो थर्मस फ्लास्क के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट आप भरते हो वो इनके अंदर होता है, उसका आउटर एटमॉस्फेयर से कोई भी कांटेक्ट नहीं होता, तो वो रेडिएशन को रोकता है। जबकि सेकंड थिंग कन्वेंशन क्या होता है, कन्वेक्शन। तो आपको ये याद रखना है कि कन्वेक्शन जो होता है वो ऑलवेज और ऑलवेज किसमें होगा, वाटर के अंदर होगा। कंडक्शन जो होगा वो ऑलवेज और ऑलवेज क्या होगा, सॉलिड के अंदर होगा, या फिर ये कहें सबसे ज्यादा मेटल्स के अंदर होता है, ठीक है। और रेडिएशन जो होता है वो कहाँ पे होता है, एयर के मीडियम में होता है। तो कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। कन्वेक्शन वाटर में होता है, कंडक्शन मेटल्स के थ्रू होता है सॉलिड में, ठीक है, और जो रेडिएशन है वो एयर्स के थ्रू होता है। तो यहाँ से एनर्जी जो है ट्रांसमिट होती रहती है। क्वेश्चन था कि जो स्टेनलेस स्टील के पैन होते हैं, ठीक है, उनका बेस कॉपर का बनाया जाता है, क्यों बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कॉपर का बनाने का मेन रीजन क्या है कि कॉपर जो होता है वो बेटर कंडक्टर होता है हीट का, ठीक है। तो हीट को ज़्यादा कंडक्ट करने के कारण यहाँ पे कॉपर का बेस बनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा इस टाइप के पैन के नीचे ये जो आपको देखने को मिल रहा है अलग कलर का, यही क्या है, कॉपर है, और ऊपर वाला स्टेनलेस स्टील है। यहाँ पे एक वुडन स्पून है, लकड़ी की चम्मच है, आइसक्रीम में डिप्ड होती है, तो उसका जो अदर एंड होता है वो क्या होता है, ठंडा हो जाता है, ठीक है। अब ठंडा होने के लिए भी तीन ऑप्शन है, किस प्रोसेस से होता है। तो देखो यहाँ पे मैंने आपको जब बताया था तो हम यहाँ पे इसका आंसर क्या कर देंगे, कंडक्शन कर देंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि देखो कंडक्शन किसी भी ऑब्जेक्ट के टच में आने से होता है। बात की थी हमने किस में होता है, सॉलिड में होता है, और सबसे ज्यादा किस में होता है, मेटल्स के अंदर होता है। तो इसको आपको याद रखना है। कन्वेंशन किस में होता है, वाटर में, या फिर ये कहा जाए लिक्विड स्टेट में, और ये क्या होता है, गैसियस स्टेट में, या फिर यहाँ पे ये मैं बोल सकता हूँ कि ये एयर के अंदर होता है। तो इस चीज़ों को भी आपको याद रखना है। एसिटिक एसिड जो है ये इनमें से किस में पाया जाता है, तो देखो एसिटिक एसिड जो है विनेगर में पाया जाता है, और अपन लोग इसका यूज जो है चाउमीन वगैरह बनाने में करते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा एसिड और बेस में डिफरेंस है जो कई बार आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। देखो एसिड और बेस का जो पहचान है वो हम कैसे करते हैं कि इसका टेस्ट सॉर या बेटर होता है। एसिड क्या करता है, डेंजरस होता है, तो ब्लू लिटमस पेपर को रेड में बदल देता है, डेंजर मीन्स रेड, तो ब्लू को रेड में बदलता है, जबकि बेस क्या करता है, रेड को ब्लू में बदलता है।
एसिड कोरिसिव होता है मेटल्स के लिए, दैट मीन्स मेटल्स पे जंग लग जाती है उससे, जबकि बेसेस स्लिपरी फील करवाते हैं, स्मूथ फील करवाते हैं। जबकि मेन डेफिनेशन की अगर बात की जाए तो acid always H plus ions generate करते हैं, जबकि जो बेसेस हैं वो OH माइनस आयंस जनरेट करते हैं, ठीक है। रिएक्शन की अगर बात करें तो ये बेस के साथ रिएक्ट करके न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन करते हैं, दैट मीन्स उसके इम्पैक्ट को खत्म कर देते हैं, और यहाँ पे भी ये सेम कॉन्सेप्ट है। Identify the writer who created the famous character Mowgli. Mowgli का कैरेक्टर इनमें से किसने जनरेट किया था? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रुडयार्ड किपलिंग ने। देखिएगा रुडयार्ड किपलिंग वो पर्सन थे जिन्होंने लिखी थी द जंगल बुक, ठीक है, और इसी जंगल बुक के अंदर ये वो कैरेक्टर है जिसे हम मोगली के नाम से जानते हैं, ये बघेरा है, और इस टाइप के बहुत सारे कैरेक्टर्स आपने बचपन में देखे होंगे। यहाँ बात करेंगे ASLV का आपको फुल फॉर्म बताना है, ठीक है। तो ASLV का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होते हैं ये क्या होते हैं देखिएगा, जो भी हम सैटेलाइट भेजते हैं उन सैटेलाइट को भेजने के लिए जिन रॉकेट की रिक्वायरमेंट होती है उन रॉकेट को हम बोलते हैं लॉन्चिंग व्हीकल। तो यहाँ पे सबसे पहले SLV बनाया था इंडिया ने, ठीक है। फर्स्ट लॉन्च 1979 में किया था जो कि फेल हो गया था। सेकंड लॉन्च 1980 में सक्सेसफुल रहा था, ठीक है। तो ये SLV होता है जिसको हम बोलते हैं सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके बाद इंडिया ने बनाया ASLV जो कि ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। फर्स्ट टू लॉन्च 1987 और 1988 दोनों फेल रहे थे। उसके बाद 1992 और 1994 में हमने सक्सेसफुली काम किया था। फिर बात आती है PSLV की जो कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। 1993 फर्स्ट अनसक्सेसफुल रहा था, ठीक है। उसके बाद 94 से 2003 तक 7 सक्सेसफुल लॉन्चिंग इससे किए गए थे और आज भी इसके थ्रू हम लॉन्च कर रहे हैं। उसके बाद आता है जियो सिंक्रोनोमस सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, ठीक है, GSLV। इसके भी दो प्रोटोटाइप है इंडिया के पास। सबसे पहले फर्स्ट फ्लाइट 2001 में हमने इसकी की थी। ये सारे के सारे जो है मार्क सेकंड तक के हैं और ये जो है मार्क थर्ड है जिसको इसरो का बाहुबली भी बोलते हैं, ठीक है। इसरो का बाहुबली बोला जाता है किसको? GSLV MK3 को, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चंस बना सकता है, ठीक है। देखेंगे यहाँ पे एक एग्जाम्पल बताना है आपको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का, ठीक है। इनमें से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो देखो MS Word, MS Excel दोनों ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो आंसर नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं और सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। तो देखो सिस्टम सॉफ्टवेयर ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके कंप्यूटर को चलाने के लिए कंपलसरी होते हैं, ठीक है। इसके बिना आपका कंप्यूटर का सिस्टम वर्क नहीं करेगा, ठीक है। आपको केवल एक ही सिस्टम सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। जबकि अगर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की हम बात करें तो ये आपको वेरियस काम करने, जस्ट लाइक डॉक्यूमेंट फाइल बनाना, अकाउंटिंग रिपोर्ट करना, ये सारी चीज़ें करने में हेल्प करता है। इसकी आपको रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। ईच कंप्यूटर में आप बहुत सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल्स कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक इनके जो एग्जाम्पल है, जस्ट लाइक माइक्रोसॉफ्ट के Office, Excel, Word, PowerPoint, Outlook, ये सारे के सारे क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। जबकि सिस्टम सॉफ्टवेयर की अगर बात करूं तो जस्ट लाइक आप बात करते हैं विंडोज़ की, लाइनक्स की, आईओएस की, तो वो सारे क्या होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। ऐसे ही मोबाइल में हम लोग यूज़ करते हैं एंड्रॉयड, ठीक है। तो ये सारे क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि उसको चलाने के लिए इम्पॉर्टेंट है। लेकिन आपके मोबाइल में WhatsApp आप इंस्टॉल करो ना करो, वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, उससे मोबाइल के चलने पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे क्वेश्चन है आपका, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तिरुवनंतपुरम के अंदर है, ठीक है। तिरुवनंतपुरम की अगर बात करें तो देखो तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर है। तो बेसिकली आप इनडायरेक्ट वे में यहाँ पे केरला को भी आंसर कर सकते हो, लेकिन एग्जैक्ट प्लेस भी अगर ऑप्शन में गिवन है तो आपको वो ही चूज करना चाहिए। देखो जो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है, यहाँ पे रॉकेट से रिलेटेड या स्पेस व्हीकल से रिलेटेड रिसर्च का यहाँ पे काम किया जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जबकि सैटेलाइट हम कहाँ से लॉन्च करते हैं, सतीश धवन स्पेस सेंटर से सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का वीडियो, आई होप आपको इजीली समझ में आया होगा। यहाँ पे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे ही अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।